Hello student, welcome once again. बच्चों इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 3 सॉल्व करेंगे और ये जो क्वेश्चन है ना ये 2 की तरह ही है। यहाँ पर इन दोनों को आपस में कोरिलेट करने की कोशिश की गई है। हमसे ये बोला जा रहा है कि इन क्वेश्चन नंबर 2 अबव, यहाँ पर जो आपने अभी क्वेश्चन नंबर 2 सॉल्व किया था जिसमें आपको रेड पिगमेंट का और बेस के यहाँ पर आपको पार्ट्स दिए गए थे कि अगर आप 1 रेड पिगमेंट का यूज़ कर रहे हो तो आपको 8 पार्ट बेस का यूज़ करना पड़ेगा। तो बताइए कि 4 में कितना होगा। तो ये सब मैंने आपको दोनों मेथड से समझा दिया था, बेसिक कॉन्सेप्ट वाला भी और जो हमारा Direct प्रोपोर्शन का मेथड होता है वो भी समझा दिया था। ठीक है, तो उसको हम लोग दिमाग में नहीं निकालते। अब हम लोग आ जाते हैं इस वाले क्वेश्चन में। यहाँ पर हमसे क्या बोल रहा है कि if 1 part of red pigment required 75 M L of base, यानी कि 1 पार्ट अगर 75 एम एल यूज कर रहा है बेस का, तो how much red pigment should be, uh, should we mix with 1800 M L of base. नहीं देखो इसमें क्या था ना कि अपने को ये पार्ट्स में दे करके दिया गया था। यहाँ पर पार्ट्स आपको दिख रहा है ना, 1 का 8 पार्ट, 4 का 32, 7 पार्ट में 56 पार्ट, इस तरीके से पार्ट्स में क्वेश्चन दिए थे। यहाँ पर अपने को ना रेड पिगमेंट को पार्ट में ही रहने दिया है। देखो यहाँ पर रेड पिगमेंट को 1 पार्ट बोला गया है और यहाँ पर रेड पिगमेंट का अपने से वही पूछा है कि how much red pigment should be mix with one one thousand eight hundred M L of base, यानी कि इस पर जो बेस है ना वो अपने को एम एल में दे दिया गया है। जो पहले पार्ट बोल रहा था ना, मतलब जो पहले पार्ट में नंबर दिया हुआ था उसी चीज़ को केवल अब एम एल में कन्वर्ट कर दिया, मिलीलीटर जिसको बोला जाता है। तो इसको भी हम लोग जो इस मेथड में हम लोग यहाँ पर जो क्वेश्चन को सॉल्व किए थे ना वैसे ही सॉल्व करेंगे। आइए मैं आपको कॉपी में समझा देता हूँ कैसे सॉल्व करना है। तो देखो इसका जो टेबल है वो कुछ इस तरीके से बनेगा। यहाँ पर अपने को पार्ट्स ऑफ रेड दे दिया गया है क्वेश्चन में ही कि 1 पार्ट अगर अपन रेड का लेते हैं तो बेस को अगर अपन एम एल में देखें तो 75 एम एल लगेगा। तो अगला जो क्वेश्चन है वो पिछले बार देखो क्या था, अपने को नीचे का जो बेस है वो गायब कर दिया था, ऊपर के जो रेड के पार्ट्स थे वो पूरे दिए हुए थे। और ये जो थर्ड वाला क्वेश्चन है इसमें अपने को नीचे दे दिया गया है, पार्ट ऑफ जो बेस है एम एल में दे दिया गया है। जैसे पहला वाला के लिए 75 बोल दिया गया है, दूसरा वाला अपने को रेड का पार्ट नहीं बताया गया है, केवल वहां पर हमसे बोल दिया गया है कि 1800 एम एल लग रहा है। तो बताइए कि कितना वहां पर रेड के पार्ट्स मिलेंगे अपने को। तो आपको क्या करना है, इसको एक्स मान लेना है, फिर ए बी सी डी जैसे मैंने वहां पर माना था, आप ए बी सी डी भी कुछ भी मान सकते हो। ठीक है, मैं यहाँ पर सिंपली एक्स मान लेता हूँ। अब हमको मैंने आपको क्या बताया है कि Direct प्रोपोर्शन में क्वेश्चन है तो अपन क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। सिंपल Direct से आप दिमाग में बैठा लो डिवाइड। ठीक है, डिवाइड वाला जो हमारा मेथड है, फॉर्मूला है, वो यूज़ करेंगे। फॉर्मूला क्या है, तरीका क्या है, यहाँ पर 1 का 75 है ना, तो सिंपली आप 1 डिवाइड बाई 75 लिखो, इक्वल के उस साइड में इसको कर दो आप एक्स डिवाइड में 1800, इस तरीके से। क्योंकि कोई भी नंबर अगर Direct प्रोपोर्शन में रहता है तो दोनों के जो फ्रैक्शंस होते हैं ना वो आपस में इक्वल होते हैं, इसीलिए अपन इसको इस तरीके से लिखते हैं। अब यहाँ से अपने को तो एक्स की वैल्यू चाहिए, ये 1800 तो चाहिए नहीं, तो इसको उठा करके आप इस साइड फेंक दो, तो ये हमारा 1 मल्टीप्लाई में 1800 हो जाएगा, क्योंकि इधर ये डिवाइड में था, और यहाँ पर नीचे में 75 रहेगा ही, इक्वल के उस साइड में ये जो एक्स है वो आपका एज इट इज़ उतर जाएगा। अब आपको सिंपली इनको आपस में कट करना है, चाहे आप जैसे भी कट कर लो, और आपको आंसर लेकर के आना है। जैसे ये देखो, अगर आप सेवन और फाइव देखोगे तो ट्वेल्व हो जा रहा है, ऊपर एटीन है तो दोनों थ्री से भी कट हो रहा है, लेकिन थ्री ज़्यादा छोटा नंबर हो जाएगा। मैं कम से कम इसको फाइव से कट कर देता हूँ। देखो फाइव वन जा फाइव हो गया, यहाँ पर हमारे पास टू बच जाएगा, वो आगे जाकर इसको ट्वेंटी फाइव बना देगा, तो फाइव फाइव जब मेरा ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। ऊपर में भी हमारे पास फाइव के टेबल में फाइव थ्री जा फिफ्टीन हो गया, एटीन में से फिफ्टीन कट हुआ बचा थ्री, वो आगे जाकर इसको थर्टी बना देगा, तो फाइव सिक्स जा थर्टी हो गया और ये जीरो का जीरो उतर जाएगा। उसके बाद भी ये मेरा किससे फाइव से कट हो रहा है ना, क्योंकि लास्ट में जीरो है या लास्ट में फाइव है, तो फाइव से फिर मैं उड़ा देता हूँ इसको एक बार। फाइव थ्री जा फिफ्टीन हो गया, ऊपर में फाइव से कितना हो जाएगा, फाइव सेवन जा हो जाएगा थर्टी फाइव, ठीक है, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव हो गया, बच गया यहाँ पर वन, तो वन आगे जाकर इसको टेन बना देगा, तो फिर ये टेन बन गया, तो फाइव टू जा हो जाएगा हमारा टेन, तो सेवेंटी टू बाई थ्री आ गया है। अब ये दोनों मेरा थ्री से देखो कट हो रहा है, क्यों हो रहा है, क्योंकि नीचे थ्री है, ऊपर सेवन और टू प्लस करेंगे तो नाइन आता है, तो नाइन भी थ्री से डिवाइड होता है ना, इसका मतलब सेवेंटी टू भी थ्री से डिवाइड हो जाएगा। ये थ्री का जो डिविजिबिलिटी रूल था, मैंने जो आपको क्लास सिक्स में पढ़ाया था, वही यहाँ पर यूज़ कर रहा मैं। देखो थ्री वन जा थ्री, ऊपर में थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा, सेवन में से सिक्स कट हुआ बचा वन, वो आगे जाकर इसको ट्वेल्व बना देगा, तो थ्री फोर जा ट्वेल्व आ गया। नीचे पूरा कटपीट होकर के वन बचा है, उसको लिखने की जरूरत नहीं है, ऊपर ट्वेंटी फोर वन जा ट्वेंटी फोर आ जाएगा, तो twenty four equal to x लिखो या एक्स इक्वल टू ट्वेंटी फोर लिखो, बात एक ही है। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर अपने को वन पार्ट अगर हम लोग रेड का ले रहे हैं तो अपने को सेवेंटी फाइव एम एल क्या करना पड़ रहा है, वहाँ पर बेस का मिलाना पड़ रहा है। तो अगर अपन वन थाउजेंड एट हंड्रेड पार्ट्स यानी कि जो बेस है वो मिलाएंगे वन थाउजेंड एट हंड्रेड एम एल यानी मिलीलीटर, तो अपने को वहाँ पर ट्वेंटी फोर पार्ट्स यूज़ करना पड़ेगा रेड का। इस तरीके से आपको इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना था। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। पिछले वाले वीडियो में मैंने दोनों को समझा देना चाहिए था, लेकिन मैंने सोचा कि ज़्यादा वीडियो लेंथी हो जाएगा तो बच्चे बोर हो सकते हैं, इसीलिए मैंने क्वेश्चन नंबर टू और थ्री को अलग अलग वीडियो बना दिया। बाकी जो आगे की वीडियोस हैं उनका लिंक आपको पता ही है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा और आपके सामने भी दो विंडो ओपन हो गए होंगे। अगर आप लेफ्ट वाले में क्लिक करोगे तो इस चैप्टर के सारे वीडियोस मिल जाएंगे, राइट वाले में क्लिक करोगे तो जो।